दोस्तों, पितृपक्ष के वो पंद्रह दिन बहुत ही खास होते हैं। चाहे इन दिनों कोई भी शुभ काम किए ना जाते हों, लेकिन इन दिनों परिवार के मृत सदस्यों की आत्माएं धरती पर आती हैं और जब उन आत्माओं को उनके परिवार के सदस्य पिंडदान करते हैं तो उन्हें मोक्ष प्राप्त होता है। ऐसा कहा जाता है कि अगर आपके पितर आपसे खुश हो जाएं तो वो आपके घर में सुख, शांति और समृद्धि लाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर आपके पितरों की आत्मा आपसे नाराज़ हो जाए तो क्या हो सकता है? अगर नहीं तो चलिए मैं आपको एक सच्ची घटना के बारे में बताता हूँ जो नीरज के साथ घटी थी। नीरज के साथ हुई घटना आपको ये समझा देगी कि पिंडदान करना क्यों जरूरी है और ऐसा ना करने पर जीवन में कौन सी बाधाएं आ सकती है। नीरज गुजरात का रहने वाला 22 साल का एक नौजवान था जो अपने माता-पिता और दादा-दादी के साथ रहा करता था। उसकी पढ़ाई पूरी हो चुकी थी और वो अपने लिए जॉब की तलाश में लगा हुआ था। नीरज अपने परिवार के बीच लाड प्यार में बड़ा हुआ था, इसलिए थोड़ा बिगड़ा हुआ भी था। वो कभी भी पूजा पाठ जैसे कर्मकांड का भागीदार नहीं बनता था। हर साल उसके घर पितृपक्ष के समय पितरों का श्राद्ध किया जाता था, लेकिन वो कभी भी श्राद्ध में भी नहीं बैठता था। नीरज की माँ अरुणा, पिता कैलाश, दादा धनंजय और दादी कलावंती उसे बार बार श्राद्ध में शामिल होने के लिए कहते थे। उसे इसकी अहमियत समझाने की कोशिश करते थे, लेकिन वो मानता ही नहीं था। हर बार उसका यही कहना था, अरे जाने वाले चले गए, अब ये श्राद्ध करके क्यों उन्हें वापस परिवार के मुंह में फंसाना चाहते हो आप लोग? ऐसे में संतुष्टि कैसे मिलेगी उन्हें? नीरज की दादी और दादा तो उसे समझा समझा के थक चुके थे कि पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध करना जरूरी है, पर वो अपनी बात पर अटल था। दोस्तों, पितृ पक्ष को कनागत भी कहा जाता है। कनागत के समय में कुछ खास नियमों का पालन भी करना पड़ता है, जैसे कि ऐसी मान्यता है कि इस समय में कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता, नाखून नहीं काटे जाते, बाल नहीं कटवाते और साथ ही घर में मांस, मछली, शराब आना बिल्कुल निषेध है। सिर्फ घर में ही नहीं बल्कि कनागत के समय घर के बाहर भी ये सब खाना पीना वर्जित माना गया है। लेकिन नीरज इन नियमों का पालन भी नहीं करता था। कनागत के समय बाहर जाकर अंडे वगैरह खाकर आ जाता था। हालांकि इन सब में कैलाश और अरुणा की भी गलती थी, क्योंकि नीरज जब छोटा था और कनागत के समय उसका अंडा वगैरह खाने का मन होता था तो वो दोनों ही ये कहा करते थे कि बच्चे पितृपक्ष में ये खा सकते हैं, लेकिन बड़ों को ये खाने की इजाज़त नहीं है। तब से ये बात नीरज के मन में बस गई और वो कनागत के समय भी नियमों को तोड़ता रहा। फिर हालात ऐसे हो गए कि नीरज मना करने पर भी कुछ न कुछ ऐसा करता ही रहा जो पितृपक्ष के समय करना मना था।
तो एक दिन की बात है, जब कलावंती और धनंजय साथ में बैठे हुए थे तो कलावंती ने कहा, जरा सुनिए, कनागत शुरू होने वाला है और चौदस के दिन घर में श्राद्ध है। आप ब्राह्मणों को भोजन के लिए न्योता दे दीजिए। मैंने कैलाश से कहा था, लेकिन कहीं काम के चक्कर में वो भूल ना जाए, तो आप देख लीजिएगा। धनंजय अपनी स्विंग चेयर पर बैठकर पेपर पढ़ रहे थे। उसने कहा, अरे हाँ हाँ देख लूंगा। तुमने नीरज को कह दिया ना कि पितृपक्ष के समय कोई गलत काम ना करे। कलावंती ने कहा, अरे वो मानता कब है हमारी बात, अरे मैं तो परेशान हो गई हूँ इस लड़के से, कुछ समझता ही नहीं है। तो धनंजय ने कहा, मैं बात करता हूँ उससे, इस बार मुझे घर में कोई तमाशा नहीं चाहिए। तभी नीरज अपने दोस्त के साथ बाइक में घर आया। उसके दोस्त बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे थे और ज़ोर ज़ोर से हंस रहे थे। नीरज के माता पिता और दादा दादी को उसके दोस्त बिल्कुल पसंद नहीं थे, क्योंकि बहुत सी बुरी आदतें थी उनमें। तो कलावंती ने कहा, एक तो ऊपर से इसके दोस्त, मैं बता रही हूँ उनके साथ रहकर ही नीरज ऐसा हुआ है। शराब, सिगरेट जैसी कई बुरी आदतें हैं इनमें। मुझे डर है कि कहीं नीरज भी ये सब शुरू न कर दे। ऊपर से कैलाश की भी गलती है इसमें, उसने कभी भी इसे दो थप्पड़ नहीं मारे, वरना कभी भी बड़ों की बात नहीं टालता वो। नीरज के दोस्त उसे छोड़कर चले गए और वो घर के अंदर आया। तभी अरुणा किचन से बाहर आई और उसने कहा, नीरज, मैंने कुछ सामान लाने को कहा था, कहाँ है वो? तो नीरज ने कहा, अरे सॉरी माँ, भूल गया, आप पापा को कह दो वो ले आएंगे। तो अरुणा ने कहा, क्या है ये सब, अरे एक काम नहीं होता तुझसे, तेरे पापा कितना करेंगे, अब तो थोड़ी जिम्मेदारी निभा ले अपनी। दो दिन में कनागत शुरू होने वाला है और याद रखना, अगर तूने एक भी नियम तोड़ा ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। जा और तुरंत सामान लेकर आ। नीरज ने कहा, ओहो माँ, छोटी सी बात का बतंगड़ मत बनाओ, मैंने कहा ना कि पापा लेकर आ जाएंगे, मैं थक गया हूँ, कहीं नहीं जाऊंगा अब। नीरज ये बोलकर अपने कमरे में चला गया। धनंजय ने कहा, हद कर दी इस लड़के ने, बचपन में ज़्यादा ही लाड प्यार मिल गया इसे। कलावंती, ये बात तो मैं समझ गया हूँ कि इसकी वजह से हमें भी मरने के बाद शांति नहीं मिलेगी। धनंजय पेपर को टेबल पर पटक कर घर के बाहर चला गया। कलावंती ने अरुणा से कहा, हर साल कनागत के समय यही होता है हमारे यहाँ, अरे कहाँ से मिलेगी पितरों को संतुष्टि। ये बोलकर वो भी अपने कमरे में चली गई। अरुणा ने कैलाश को सामान लाने के लिए कह दिया और अपने काम में लग गई। कैलाश की कपड़ों की दुकान थी। वो सीधे रात को दुकान बंद करके घर आया और तब अरुणा ने उसे नीरज के बारे में बताया। तो कैलाश ने कहा, तुम चिंता मत करो, जब घर की जिम्मेदारी आएगी ना सिर पर तो वो सुधर जाएगा। चलो खाना लगा दो जल्दी से, भूख बहुत ज़्यादा लगी है। अरुणा ने सबके लिए खाना परोस दिया। खाना खाते वक्त कैलाश ने नीरज से कहा, बेटा खा लो अभी जितना खाना है, पितृपक्ष के समय अंडा वगैरह बिल्कुल छूना भी नहीं है, समझे? नीरज कैलाश से डरता था, इसलिए उसके सामने उसका मुंह भी नहीं खुला। उसने बस हाँ में सर हिला दिया। कैलाश ने कहा, समझ गए हो तो ठीक है, अगर मैंने तुझे कुछ ऐसा वैसा खाते या करते देख लिया ना तो ठीक नहीं होगा। और आज के बाद अपनी माँ से तमीज में बात करियो, और अगर मुझे तेरी एक भी शिकायत मिली तो अच्छा नहीं होगा तेरे लिए। कैलाश के गुस्से से सब वाकिफ थे। वैसे तो वो काफ़ी शांत स्वभाव का था, लेकिन अगर उससे गुस्सा आ जाए तो सामने वाले की हालत खराब हो जाती थी। नीरज अपने पिता के सामने कुछ नहीं बोलता था, लेकिन उनके पीठ पीछे सबसे बदतमीजी से बात करता था। जल्द ही कनागत शुरू हो गई और उसके नियम के अनुसार ही सब रहने लगे। पितृपक्ष के पहले दिन नीरज अपने दोस्तों से मिलने जा रहा था कि तभी कैलाश ने उसे रोक लिया और कहा, कहाँ जा रहा है तू? तो नीरज ने कहा, वो पापा मैं बाहर दोस्तों के साथ। कैलाश ने कहा, कोई ज़रूरत नहीं है, वो सिगरेट शराब पीने वाले लोग हैं, अगर तुझे भी पिला दिया तो? चल मेरे साथ, अब से कनागत तक तू मेरे दुकान में ही बैठेगा। एक बार ये पंद्रह दिन निकल जाए तो फिर कर लेना अपनी मनमानी, चल मेरे साथ। नीरज अपने पिता की बात टाल नहीं सकता था, इसलिए चला जाता है, लेकिन उसे बड़ा गुस्सा आ रहा था। तो कलावंती ने कहा, चलो शुक्र है, कम से कम ये कैलाश के हाथों से तो नहीं निकला अभी तक। नीरज कैलाश के साथ बैठा हुआ दुकान संभालता था और कैलाश उस पर नजर रखता था। इस तरह वो नीरज को कनागत के समय गलत काम करने से रोकने की पूरी कोशिश कर रहा था, ताकि उसके पितरों को मोक्ष प्राप्त हो सके और उसके घर में सुख शांति बनी रहे। लेकिन नीरज का सोचना था कि आखिर उसके पितृ आखिर अपने ही परिवार को क्यों दुख देंगे। लेकिन कैलाश और बाकी लोग जानते थे कि पितृ नाराज होने पर उनकी जिंदगी कष्टों से भर सकते हैं, इसलिए वो लोग कोई गलती नहीं करना चाहते थे और सारी चीज़ें विधि विधान से पूरी करना चाहते थे। इस साल का पितृपक्ष तो बड़े अच्छे से निकल गया और घर में सब नीरज से बड़े खुश हुए, क्योंकि उसने कैलाश की बात मानी और कनागत के नियमों का पालन भी किया और साथ ही श्राद्ध में भी बैठा। और इसके कुछ ही महीने बाद नीरज को एक अच्छी नौकरी भी मिल गई और सब लोग बहुत खुश थे। लेकिन नीरज खुश नहीं था, क्योंकि उसे सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक की मेहनत भरी नौकरी नहीं करनी थी। लेकिन कैलाश के डर से वो नौकरी छोड़ भी नहीं पा रहा था। सब कुछ ठीक चल रहा था, बस नीरज से अपने दोस्तों की संगत नहीं छूट रही थी। शाम को नौकरी करके आने के बाद वो अपने दोस्तों के साथ निकल जाता है और देर रात घर आता है। सब उसकी इस हरकत से परेशान हो गए थे। अब वो कैलाश की भी बात नहीं सुनता था, क्योंकि जब से वो पैसे कमाने लगा था तब से अपने पैसों का रौब दिखाकर वो कैलाश को भी चुप करा देता था। फिर हालत कुछ ऐसी बन गई कि नीरज को सभी लोगों ने समझाना ही बंद कर दिया, क्योंकि वो सब उसे कह कहकर थक गए थे। नीरज भी अपनी मर्जी की जिंदगी जीने लगा था और बहुत खुश भी रहने लगा था, लेकिन बाकी सबको उसकी बड़ी चिंता हो रही थी।
फिर करीब इसके तीन महीने बाद ही धनंजय की तबीयत खराब होने के कारण मौत हो गई और कलावंती भी अकेली पड़ गई। वो हर रोज अपने पति को याद करके आंसू बहाती रहती थी। अरुणा और कैलाश के लिए भी वो समय काफ़ी मुश्किल भरा था। जल्द ही अश्विन महीना लग गया और कलावंती ने रात को खाने के समय कैलाश से कहा, कैलाश, इस बार तेरे पिता का पहला श्राद्ध है, सारी तैयारी देख लेना बेटा। तो कैलाश ने कहा, हाँ माँ, सब ठीक से होगा, चिंता मत करो। नीरज कल ऑफिस से आते आते सारा सामान ले आएगा। नीरज ने कहा, अरे नहीं नहीं, मेरे पास टाइम नहीं है, वैसे भी मैं ये पितृपक्ष और श्राद्ध को नहीं मानता, आप लोग मुझसे कोई उम्मीद मत रखिएगा। ये बोलकर वो चला गया। ये सुनकर सबको बड़ा दुख हुआ। कलावंती रोने लगी और उसने कहा, अरे बेटा, पोता ही दादा के श्राद्ध में नहीं होगा तो उनकी आत्मा को शांति कैसे मिलेगी? तो कैलाश ने कहा, माँ आप चिंता क्यों करते हो, बेटा श्राद्ध करेगा ना उनका, तो बस शांति मिल जाएगी उन्हें। वो भी अच्छे से जानते थे कि उनका पोता कितना नालायक है। फिर दिन बीत गए और पितृपक्ष की शुरुआत हो गई। पितृपक्ष के पहले दिन नीरज अपने ऑफिस में बैठकर दोपहर के समय अंडे खा रहा था, ये जानते हुए भी कि कनागत शुरू हो चुका है। फिर उस रात से ही उसके जीवन में बाधाएं आनी शुरू हो गई। उस रात वो घर में बड़े चैन से सोया हुआ था कि अचानक उसे कमरे में कुछ खिटपिट की आवाज़ सुनाई दी, जिससे उसकी नींद खुल गई। नीरज ने इधर उधर देखा तो उसे कुछ दिखाई नहीं दिया, इसलिए वो वापस सो गया। करीब दस मिनट बाद उसे फिर से आवाज़ आई, इसलिए उसे वापस उठना पड़ा। वो उठकर बैठ गया। उसे ऐसा लगा कि स्विंग चेयर आवाज़ कर रही है। उस कुर्सी पर हमेशा उसके दादाजी बैठा करते थे और जब से उनकी मौत हुई तब से उस कुर्सी पर कोई बैठा ही नहीं था। लेकिन नीरज को ऐसी आवाज़ आ रही थी कि कोई उस कुर्सी पर बैठा हुआ है, इसलिए वो कमरे से बाहर निकलकर देखने लगा। कमरे के बाहर आंगन में बिल्कुल अंधेरा था। कोने में धनंजय की चेयर रखी हुई थी, जिस पर एक बल्ब की हल्की सी रोशनी पड़ रही थी। नीरज ने देखा कि वो कुर्सी सच में हिल रही है, लेकिन उस पर कोई भी नहीं बैठा है। उस खाली कुर्सी को हिलते देखकर नीरज एक पल के लिए डर सा गया। उसे बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। फिर उसने थोड़ी हिम्मत दिखाई और कुर्सी के पास जाकर खड़ा हो गया। उसने उस कुर्सी को रोकने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, जो डर के मारे कांप रहे थे। जैसे तैसे करके उसने उस कुर्सी को हिलने से रोक दिया। तब जाकर उसे शांति मिली। आखिरी बार वो इधर उधर देखकर वापस कमरे में जाने के लिए मुड़ा, लेकिन जैसे ही वो कमरे के दरवाजे के पास पहुंचा, कुर्सी फिर से हिलने लगी। नीरज तुरंत पलट गया। उसने कहा, कुर्सी अपने आप कैसे हिल रही है? हवा भी नहीं चल रही। वो वापस उस कुर्सी के पास गया और उसे रोका, लेकिन जैसे ही उसने वापस कुर्सी को छोड़ा वो फिर से हिलने लगी। अब नीरज बेहद घबरा गया था। उसे समझ नहीं आया कि वो क्या करे, तो वो तुरंत वहां से भागकर अपने कमरे में चला गया और दरवाज़ा बंद कर लिया। कमरे में अजीब सी शांति थी जो उसे और भी ज़्यादा डरा रही थी। दीवार पर टिक टिक करती घड़ी बारह बजे का समय बता रही थी। नीरज अपनी जगह पर वापस आकर लेट गया। उसने डर के मारे कंबल ओढ़ रखा था। अगर गलती से एक पैर भी कंबल के बाहर चला जाता तो डर के मारे वो वापस कंबल में अपने पैर घुसा लेता। वो बार बार उठकर कमरे को देख रहा था कि कहीं वहां कोई है तो नहीं। थोड़ी देर बाद उसकी आंख भारी होने लगी और जल्द ही उसे नींद आ गई। फिर रात के दो बज रहे थे जब तक सब कुछ ठीक था, लेकिन फिर अचानक से नीरज के हाव भाव बदलने लगे। उसके माथे से पसीना बहने लगा। वो सोते हुए भी हाँफ रहा था। उसे देखकर ऐसा लग रहा था जैसे कि कोई बड़ा ही डरावना सपना देख रहा हो। नीरज की अचानक से नींद खुल गई और वो पसीने से भीगा हुआ पलंग पर बैठ गया और इस घटना के बाद वो सारी रात सो नहीं पाया। सुबह सुबह ही उसकी नींद लगी थी, जिसकी वजह से अगले दिन ऑफिस जाने में भी वो लेट हो गया। अब इस कारण से उसे दफ्तर में भी काफ़ी बातें सुनाई गई और उसका मूड बिल्कुल ख़राब हो गया। घर आने के बाद वो गुस्से में अपने कमरे में चला गया। उसकी माँ उससे बात करने के लिए कमरे में गई। उसने पूछा, क्या बात है, कुछ हुआ है क्या बेटा? तो नीरज ने कहा, अरे यार अब आप मुझे परेशान मत करो, जाओ यहाँ से, मुझे सोना है। तो उसकी माँ ने कहा, अरे लेकिन हुआ क्या है बता तो सही। नीरज को लगा कि उसे अपनी माँ को रात के सपने के बारे में बता देना चाहिए। तो नीरज ने कहा, माँ कल रात को बहुत बहुत डरावना सपना आ रहा था मुझे, मतलब बहुत ही ज़्यादा डरावना। तो उसकी माँ ने कहा, कैसे सपने? तो नीरज ने कहा, माँ मैंने देखा कि मैं एक अंधेरे कमरे में बंद हूँ, मेरे हाथों में बेड़ियाँ लगी हुई हैं। सपने में मुझे कुछ बूढ़े लोगों की आवाज़ आ रही थी। वो लोग कुछ कह रहे थे लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था। मेरी आंखों में पट्टी बंधी हुई थी और मुझे ऐसा महसूस हुआ कि किसी ने मेरे गले पर तलवार रखा है जिसमें खून लगा हुआ था। मैं चिल्ला रहा था कि मुझे जाने दो, मुझे छोड़ दो, लेकिन किसी ने मेरी बात नहीं सुनी। फिर जिसने मेरे गले में तलवार रखा था उसने मेरा गला काटने के लिए तलवार उठाई, लेकिन इससे पहले कि कुछ हो पाता मेरी नींद खुल गई। तो अरुणा ने पूछा, कल तूने कुछ किया था क्या? मतलब कनागत चल रहा था तो तूने कुछ गलत तो नहीं खाया या कुछ ऐसा तो नहीं किया जो करना भी मना है? तो नीरज ने कहा, क्या मम्मी फिर से आप फालतू बातें करने लग गई, अरे इन सबसे कुछ नहीं होता है। तो अरुणा ने कहा, होता है बेटा, पितृ नाराज हो जाते हैं और फिर कुछ अच्छा नहीं होता। तूने क्या किया है बता। तो नीरज ने कहा, वो कल मैंने अंडे खाए थे बस, और कुछ नहीं, और वैसे भी बाहर खा के आया था, घर पर तो खाया नहीं था मैंने। तो अरुणा ने कहा, घर में खाओ या बाहर में, बात तो एक ही है ना। अरे पंद्रह दिन इंतज़ार नहीं किया जाता तेरे से, मेरी बात तो तू मानेगा नहीं, तू देखना अब क्या होगा। अरुणा ये बोलकर चली गई। नीरज को अब और गुस्सा आने लगा। फिर उसी दिन शाम के करीब छः बजे उसके एक दोस्त का कॉल आया। उसके दोस्त ने कहा, तू आज आया क्यों नहीं बे? तो नीरज ने कहा, यार मेरी तबीयत ठीक नहीं है बस इसलिए। तो उसके दोस्त ने कहा, अरे भाई यहाँ आ तो सही, तबीयत बिल्कुल सही हो जाएगी। आज हम सब लोग लॉन्ग ड्राइव का प्लान बना रहे हैं, फुल पार्टी का प्लान है, मिस मत कर, जल्दी से आजा, बहुत मजा आएगा। उसके दोस्त ने ये बोलकर कॉल कट कर दिया। नीरज जाने के लिए निकल ही रहा था कि कैलाश ने उसे देख लिया और पूछा, इस वक्त कहाँ जाने की तैयारी हो रही है? तो नीरज ने कहा, वो पापा अपने दोस्त के साथ जा रहा हूँ, थोड़ी देर में आ जाऊँगा। कैलाश ने गुस्से में कहा, अरे कब छोड़ेगा उन लफंगों का साथ? तू एक बात बता, कहीं तो उनके साथ मिलकर शराब या सिगरेट तो नहीं पीने लगा है ना? लेकिन नीरज सच में शराब और सिगरेट पीने लगा था, लेकिन इस बारे में घर में कोई नहीं जानता था। वो जब भी घर देर से लौटता तब शराब पीकर ही आता था और सीधे जाकर सो जाता था। नीरज ने कहा, ऐसा नहीं है, आप बेकार में शक कर रहे हैं और मेरे दोस्तों के बारे में अनाप शनाप कहना बंद कर दीजिए। तो कैलाश ने कहा, अरे चार पैसे क्या कमाने लगा, अपने बाप से बात करने की तमीज ही भूल गया तू। तो नीरज ने कहा, देखिए शुरुआत आपने की थी, आप मेरे मामलों में टांग मत अड़ाइए, मुझे जो करना है वो मैं करूंगा। तो कैलाश ने कहा, बेटा हम तो थक गए हैं तुझे समझा समझा के, अब हमारे हाथ में कुछ नहीं है, अब तू खुद अपनी किस्मत अपने हाथों से लिख रहा है, तो हम कुछ नहीं कर सकते। कर जितनी मनमानी करनी है कर, मैं भी देखता हूँ कि बुरे दिन में कौन से दोस्त तेरे काम आते हैं। ये बोलकर कैलाश अपने कमरे में चला गया और नीरज जल्दी से वहां से निकलकर सीधे अपने दोस्तों के पास गया। उसके दोस्त उसे लेकर लॉन्ग ड्राइव पर निकल गए। फिर रात को उन लोगों ने एक सुनसान सड़क पर कार रोकी और वहीं पर बैठकर चिकन और शराब का मज़ा उठाने लगे। नीरज को शराब की लत लग चुकी थी और अब उसे किसी भी बात का कोई असर नहीं होता था। उसके घर में सिर्फ अंडे खाए जाते थे, उसके अलावा किसी भी टाइप के मांस को उसके परिवार वाले छूते भी नहीं थे। लेकिन नीरज अपने दोस्तों के साथ रहकर अपना धर्म भी भूल गया था। आधी रात तक मौज करने के बाद नीरज घर के सामने पहुंचा और लड़खड़ाते हुए गाना गुनगुनाते हुए घर का दरवाज़ा खटखटाया। उसने बहुत ज़्यादा पी रखी थी। जब उसने देखा कि कोई दरवाज़ा खोल ही नहीं रहा है तो उसने दरवाजे को जोर जोर से पीटना शुरू कर दिया। नीरज ने चिल्लाकर बोला, अरे कोई है? मर गए क्या सब? दरवाज़ा खोलो।
उसकी आवाज़ सुनकर आसपास के लोग इकट्ठे हो गए थे। नीरज नशे में धुत दीवार के सहारे टेक कर खड़ा हुआ था। उसने आसपास के लोगों को देखा और कहा, क्या देख रहे हो? कोई तमाशा चल रहा है क्या यहाँ? निकलो यहाँ से। ये सुनकर सब लोग अपने अपने घर में घुस गए। फिर उसकी तेज आवाज़ सुनकर कलावंती ने दरवाज़ा खोला और उसे नशे में धुत देखा तो उसने कहा, हे भगवान, क्या चाहता है तू? तेरे दादाजी का पहला श्राद्ध है, अरे कम से कम उनके बारे में तो सोच ले नालायक। तो नीरज ने कहा, अबे यार, इस घर में रोने धोने के अलावा और कुछ देखने को मिलता ही नहीं है। हटो यहाँ से, जब देखो तब आंसू बहाना बस। अरे मर गए ना वो, मुझे तो चैन से जीने दो। ये बोलकर नीरज छत की तरफ जाने लगा ताकि वो खुली हवा में सो सके। वो नशे की हालत में धीरे धीरे ऊपर जा ही रहा था कि अचानक से वो किसी चीज से टकरा गया, लेकिन उसने देखा सामने तो कोई है ही नहीं। वो फिर से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था कि अचानक से उसे एक जोर का चाटा रसीद हुआ और उसकी आंखें खुली की खुली रह गई। उसकी दादी ने भी ये सब अपनी आंखों से देखा और वो ये देखकर दंग रह गई। नीरज ने ऊंची आवाज में कहा, किसने मारा मुझे? अरे किसकी इतनी हिम्मत हुई? हाँ? लेकिन फिर क्या था, उसे थप्पड़ पे थप्पड़ पड़ने लगे और इस वजह से नीरज सीढ़ियों से नीचे गिर गया, जिससे उसके सर में चोट आ गई। कलावंती भागते हुए उसके पास आई और कहा, तू ठीक है ना बेटा? कलावंती ने देखा कि अचानक से धनंजय की कुर्सी हिलने लगी थी और तब उसे समझ आया कि नीरज को सजा देने वाले नीरज के दादाजी ही हैं। कलावंती ने कहा, हे भगवान, नीरज, मैंने कहा था ना तुझसे कि तू ठीक नहीं कर रहा है। नीरज के सर से थोड़ा बहुत खून निकल रहा था। वो अपना सिर पकड़ के बैठ गया। गिरने की आवाज़ सुनकर अरुणा और कैलाश भी आ गए और धनंजय की हिलती हुई कुर्सी ने उन्हें भी हैरान कर दिया। कैलाश हाथ जोड़कर कुर्सी के सामने बैठ गया और बोला, पिताजी, आप सच में यहाँ हैं? तभी अचानक से कुर्सी के सामने वाले टेबल पर रखा हुआ ग्लास जोर की आवाज करते हुए नीचे गिर गया। कलावंती ने कहा, बेटा, तेरे पिताजी बड़े गुस्से में हैं। ये सुनकर सब लोग डर गए थे और नीरज को होश ही नहीं था कि आखिर यहाँ चल क्या रहा है। तभी अचानक से कैलाश को कुछ होने लगा। अचानक से वो जोर जोर से हंसने लगा। सब उसे ऐसी हालत में देखकर घबरा गए। अरुणा ने कहा, क्या हो गया आपको? आप ऐसे क्यों हंस रहे हैं? कैलाश फिर हंसते हंसते उसी कुर्सी पर बैठ गया। उसकी आंखें अचानक से बिल्कुल लाल हो गई। उसने कहा, <laughs> कलावंती, मैंने आज का अखबार नहीं पढ़ा। कहाँ है अखबार? अरुणा और कलावंती डर के मारे कुछ बोल भी नहीं पा रहे थे। फिर कलावंती ने कहा, जी जी, जी अब अभी लेकर आई। कलावंती तुरंत कैलाश के कमरे में गई और अखबार लेकर आ गई। फिर जब उसने कैलाश के हाथों में अखबार थमाया तो वो बिल्कुल उसी तरह अखबार पढ़ने लगा जैसे उसके दादाजी पढ़ते थे। नीरज होश में नहीं था, इसलिए वो ज़मीन पर ही पड़ा रहा। थोड़ी देर बाद कैलाश ने अखबार पढ़ना छोड़ दिया और वो सीधे बैठकर बोला, मैं चाहता हूँ कैलाश और नीरज दोनों मिलकर मेरा श्राद्ध पूरा करें। अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं इसे चैन से जीने नहीं दूंगा। तो अरुणा ने कहा, पिताजी ऐसा मत कहिए, आप नाराज मत होइए, हम अच्छे से आपका श्राद्ध करेंगे। तो कैलाश ने कहा, मुझे अब तुम्हारे बेटे की कोई भी गलत हरकत बर्दाश्त नहीं होगी। अगर अपने पितरों का अनादर करेगा तो ये जिंदगी भर भुगतेगा। फिर अचानक से कैलाश की आंखें नॉर्मल हो गई। तो कैलाश ने कहा कि क्या हुआ, आप लोग घबराए हुए क्यों हैं? तो कलावंती ने कहा, बेटा तुझे तुझे कुछ याद नहीं? तो कैलाश ने कहा, क्या याद नहीं, और पिताजी वो चले गए क्या? तो कलावंती ने कहा, हाँ बेटा, उन्होंने बोला कि अगर नीरज ने श्राद्ध ठीक से नहीं किया तो वो किसी को भी चैन से जीने नहीं देंगे। इसके बाद कैलाश ने नीरज की हालत देखी। वो उसके पास गया तो उसे शराब की बदबू आई, जिससे उसका पारा चढ़ गया। इसलिए उसने बिना कुछ बोले उसे थप्पड़ पर थप्पड़ मारना शुरू कर दिया। कैलाश ने कहा, नालायक, शर्म नहीं आती तुझे? अब तू शराब पीकर घर आएगा? हाँ, इतना नीच हो गया तू। नीरज बेहोश हो गया। अरुणा ने कहा, अरे बस कीजिए, कितना मारेंगे उसे, उसकी हालत तो देखिए। चलिए सो जाइए, परसों पिताजी का श्राद्ध है, बहुत सारी तैयारी करनी है। कैलाश गुस्से में चला गया। नीरज को भी अरुणा उसके कमरे में छोड़कर आ गई। अगले दिन नीरज काम पर नहीं गया। कैलाश श्राद्ध के लिए ब्राह्मणों को भोज के लिए न्योता दे आया और सारी तैयारियां होने लगी। नीरज किसी काम में हाथ नहीं बटा रहा था। वो दिन भी बीत गया। श्राद्ध वाले दिन अरुणा नीरज के कमरे में उसे बुलाने के लिए गई, लेकिन उसने देखा कि नीरज कमरे में सोया हुआ है। तो अरुणा ने कहा, नीरज जल्दी उठ, आज दादाजी का श्राद्ध है, पूजा में बैठना है तुझे। तो नीरज ने कहा, अरे यार जाओ यहाँ से, चैन से सोने भी नहीं देता यहाँ कोई। नीरज ने उसकी बात सुनने से साफ मना कर दिया। अरुणा ने ये बात कैलाश को बताई, तब वो गुस्से में नीरज के पास गया और उसे उसका कॉलर पकड़कर उठाया। कैलाश ने कहा, सुन मेरी बात, पाँच मिनट के अंदर अगर तू तैयार होकर बाहर नहीं आया ना तो तुझे घर से निकाल दूंगा, समझा? जल्दी जा।
नीरज उसकी धमकी से डर गया और तुरंत तैयार होकर श्राद्ध में बैठने के लिए आ गया। जल्द ही श्राद्ध शुरू हो गया और धनंजय की आत्मा को पितरों से मिलाने की पूजा शुरू हो गई। नीरज का ध्यान श्राद्ध में न होकर इधर उधर की बातों में था। मन में भी वो अपने दादाजी को कोस रहा था, पितरों का अनादर कर रहा था। श्राद्ध के बाद अरुणा और कैलाश ने मिलकर ब्राह्मणों को भोज कराया। भोज कराने के बाद दान दक्षिणा देने की प्रथा होती है, तो उसके लिए कैलाश ने नीरज से कहा, नीरज मेरे पास अभी पैसे नहीं हैं, जरा ब्राह्मणों को दक्षिणा दे दे, मैं बाद में तुझे पैसे दे दूंगा। नीरज तो पहले से ही गुस्से में था, तो उसने गुस्से में कह दिया, अरे आपके पिताजी का श्राद्ध है, उसके लिए मेरे पास एक फूटी कौड़ी नहीं है। कैलाश को बड़ा गुस्सा आया, लेकिन उसने ब्राह्मणों के सामने खुद पर काबू कर लिया। फिर दुकान से पैसे लाकर उसने ब्राह्मणों को दक्षिणा दी। श्राद्ध तो पूरा हो गया था, लेकिन अभी भी उसके दादाजी की आत्मा तृप्त नहीं हुई थी, क्योंकि नीरज ने उनका अनादर कर दिया था। नीरज को लग रहा था कि पितृपक्ष खत्म होने के बाद उसकी मुसीबतें भी कम हो जाएंगी और उसे बात बात पर बातें नहीं सुननी पड़ेंगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। नीरज के पितृ उससे इतने नाराज हो गए कि उसकी जिंदगी कष्टों से भर गई। नीरज जब पितृपक्ष के बाद अपने ऑफिस गया तो उसे उसके मैनेजर ने नौकरी से यह कहकर निकाल दिया कि नीरज किसी काम का नहीं है और कोई भी काम समय से नहीं करता। इसके अलावा उसके सारे काम आधे अधूरे और गलत होते हैं, जिससे कंपनी को काफ़ी नुकसान हो रहा है। नीरज ने मैनेजर से बड़ी मिन्नतें की कि वो उसे आखिरी मौका दे दे, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। पितृ जब नाराज होते हैं तो उसका असर पूरे परिवार पर पड़ता है। नीरज की नादानी का असर उसके पिता पर भी हुआ। नीरज की नौकरी गए पंद्रह दिन ही हुए थे। वो अब घर में बैठा अपने पिता के पैसों पर पल रहा था और कैलाश के साथ उसका रवैया भी पहले जैसा हो गया था। इस डर से कि कहीं कैलाश ने उसे घर से निकाल दिया तो वो कहाँ रहेगा। कैलाश नीरज से बात नहीं कर रहा था क्योंकि उसने बदतमीजी की सारी हदें पार कर दी थी। नौकरी जाने के बाद नीरज पैसे का रौब भी नहीं दिखा सकता था, इसलिए घर में बैठा सबकी बातें मान रहा था। सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन एक रात कैलाश के कपड़ों के दुकान में भी न जाने कैसे आग लग गई। कैलाश और बाकी लोग उस वक्त अपने घर में आराम से सो रहे थे, लेकिन आधी रात को एक आदमी उनके घर आया और उसने कैलाश को आग लगने की खबर दी। ये खबर सुनकर कैलाश और बाकी सबके पैरों तले जमीन ही खिसक गई। सब लोग दुकान वाली जगह पर पहुंचे। तब तक लगभग पूरा सामान जलकर राख हो चुका था। कैलाश मिडिल क्लास फैमिली से था और उसके लिए इतना बड़ा नुकसान सहन कर पाना आसान नहीं था।
उसे ऐसा लगा कि वो बेसहारा हो गया है और अब उनके पास पैसे कमाने का कोई सोर्स नहीं था। कैलाश को बड़ा सदमा लगा था। कैलाश ने कहा, अब घर कैसे चलेगा? कैलाश की आंखों में आंसू आ गए थे। वो पहली बार था जब नीरज ने अपने पिता को इतना बेबस देखा था। उसे बुरा लग रहा था। कैलाश ने जैसे तैसे खुद को संभाला। इसके बाद उसने अपने रिश्तेदारों से कुछ मदद मांगी ताकि वो अपनी दुकान ठीक करा सके, लेकिन किसी ने भी उसकी मदद नहीं की। उस हादसे को तीन हफ्ते बीत गए थे और धीरे धीरे कैलाश की माली हालत भी खराब हो रही थी। घर का खर्च, कलावंती की दवाइयाँ जैसे बहुत सारे खर्चे सामने थे। इस पर भी सोने पर सुहागा ये हुआ कि कलावंती को दिल की बीमारी लग गई। कैलाश अब हार मानते जा रहा था। हर बार घर में पैसों का नुकसान हो रहा था। कलावंती ने एक दिन कहा, बेटा मेरी चिंता तुम लोग छोड़ दो अब। मैंने तो अब अपनी ज़िंदगी जी ली है। अब मैं मर भी गई तो कोई दुख नहीं। बस एक बार अपनी कुंडली किसी अच्छे महाराज से दिखा लो, शायद कुछ हल मिल जाए इस समस्या से निकलने का, क्योंकि ग्रहों का भी जीवन पर बड़ा प्रभाव पड़ता है, इसलिए ग्रह शांति भी जरूरी है। कलावंती की बात सबको सही लगी। कैलाश ने अगले ही दिन घर में एक जाने माने पंडित को बुला लिया और अपनी और नीरज की कुंडली दिखाई। पंडित ने काफी समय तक दोनों की कुंडली देखी और कहा, बहुत बड़ा दोष लगा है, इसलिए आपके जीवन में इतनी अड़चन आ रही है। आपके बेटे की कुंडली में पितृ दोष है। पितरों की नाराजगी का फल सबको भुगतना पड़ रहा है। कैलाश ने नीरज की तरफ गुस्से में देखा। नीरज सर झुकाए बैठा हुआ था। कैलाश ने कहा, पंडित जी इसका निवारण क्या है? तो पंडित ने कहा, काल सर्प दोष के बाद ये सबसे बड़ा दोष होता है। पितरों की सेवा करके ही इस दोष को कम किया जा सकता है। जब तक इसका प्रभाव कम नहीं होगा तब तक घर की हालत में भी सुधार नहीं होगा। तो कैलाश ने कहा, तो बताइए ना, क्या करें हम, कैसे मुक्ति मिलेगी इस दोष से? पंडित ने कहा, हर साल आपको विधि विधान से श्राद्ध करना होगा। अगर आप पितरों को पिंड दान करेंगे तो उससे भी उन्हें शांति मिलेगी, जिससे पितृ दोष का प्रभाव कम होगा। और ध्यान रखिए कि कभी भी आपसे पितरों का अनादर ना हो। हर साल पितृ पक्ष में आपको श्राद्ध की तिथि आते तक पीपल के पेड़ पर चावल, काला तिल और उड़द चढ़ाना होगा। फिलहाल आपको उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए। माफ़ी मांगने के लिए कनागत की सर्व पितृ अमावस्या की तिथि सबसे उचित होती है, लेकिन अभी उसमें समय है। तब तक के लिए आप हर दिन दोपहर को पीपल के पेड़ की पूजा कर सकते हैं और हर साल के एकादशी, चतुर्दशी और अमावस को पितरों को जल तर्पण कर सकते हैं। इस दोष से मुक्ति पाने में कई साल भी लग सकते हैं, लेकिन आपको विधि विधान नहीं छोड़ना है। नीरज को भी अब इन बातों पर यकीन हो गया था। अगर वो पहले मान जाता तो शायद ये दिन देखना ना पड़ता।
फिर नीरज और बाकी सब लोगों ने पंडित के बताए हर एक उपाय को अपनाया। इन उपायों को करने के साथ साथ नीरज मेहनत से नौकरी की तलाश भी कर रहा था। वो एक साल नीरज और कैलाश के लिए बहुत भारी थे, क्योंकि उनका कोई भी काम नहीं बन पा रहा था। कैलाश अपनी वापस से दुकान खोलना चाहता था, लेकिन उसके पास पैसे नहीं थे और ना ही उसे कहीं से लोन मिल पा रहा था। एक साल तक जैसे तैसे गुजारा करने के बाद जब वापस से पितृपक्ष आया तो नीरज और कैलाश ने साथ मिलकर विधि विधान से और बड़ी श्रद्धा से पितरों का श्राद्ध किया और कनागत की सर्व पितृ अमावस्या के दिन पितरों से माफी भी मांगी। उसके बाद कैलाश और नीरज फिर से मेहनत करने में जुट गए। करीब दो महीने बाद नीरज को एक नौकरी मिल गई, जिसके बाद कैलाश और बाकी सबकी समस्या थोड़ी कम हो गई, लेकिन अभी भी उन्हें पितृ दोष से मुक्ति नहीं मिल पाई थी। नीरज को बहुत कम सैलरी मिलती थी, लेकिन उस सैलरी से जैसे तैसे गुजारा हो जाता था। फिर करीब एक साल बाद नीरज को काम में तरक्की मिली और उसने पैसे बचाना शुरू कर दिए। हर साल नीरज विधि विधान और श्रद्धा से पितरों का श्राद्ध करता था। अब वो कोई भी नियम तोड़ता नहीं था। कनागत में शराब, मांस, सिगरेट जैसे सभी बुरी आदतों से दूर रहता था। धीरे धीरे उसकी सारी बुरी आदतें पूरी तरह से छूट गई। कैलाश के परिवार की आर्थिक स्थिति बेहतर होने में करीब पाँच साल का समय लगा। इन पाँच सालों में नीरज ने दिन रात मेहनत की और थोड़े बहुत पैसे जुटाकर उसने कैलाश के लिए वापस से कपड़े की दुकान खोलकर दे दी। कैलाश को अपने बेटे पर फक्र था। वो दुकान छोटी थी, लेकिन कैलाश बड़ा खुश था। धीरे धीरे उनकी दुकान भी अच्छी चलने लगी। तब नीरज ने अपनी नौकरी छोड़ दी और कैलाश की दुकान को और आगे बढ़ाने के लिए उसकी मदद करने लगा। इसी दौरान कलावंती भी अपनी बीमारी की वजह से चल बसी, क्योंकि डॉक्टर ने जवाब दे दिया था। ये दौर भी कैलाश के लिए मुश्किल भरा था। धीरे धीरे जब वो लोग इस सदमे से बाहर आए तो फिर कैलाश और नीरज दोनों मिलकर कपड़ों की दुकान संभालने लगे और सब कुछ पहले जैसा अच्छा हो गया। नीरज ने अपनी नादानी से भले ही सब कुछ बर्बाद कर दिया था, लेकिन अपनी मेहनत से उसने सब कुछ वापस भी पा लिया। उन्हें पितृ दोष से मुक्त होने में काफ़ी साल बीत गए और सब कुछ ठीक होने के बाद भी उन्होंने विधि विधान नहीं छोड़ा। हर साल नीरज अपने दादा दादी का श्राद्ध पूरा करने लगा, जिससे उसके दादा दादी की आत्मा को तृप्ति मिली। वो दोनों ही अब नीरज से नाराज नहीं थे। इस तरह उन्होंने अपनी मेहनत से पितरों का आशीर्वाद पाया और उन्नति की ओर बढ़ते चले गए।
दोस्तों, आई होप आपको ये कहानी पसंद आई होगी और ये कहानी यहीं पर समाप्त होती है और मुझे आशा है कि आपको इस कहानी से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। मैं अपनी स्टोरीज़ में आपको कुछ ना कुछ हमेशा सीखने को ही बोलता हूँ, क्योंकि मेरी स्टोरीज़ भले ही उतनी डरावनी ना हो, लेकिन मनुष्य जीवन में कुछ ना कुछ वो सीखने के लिए काम जरूर ही आती है। तो आप इस स्टोरी को जितना हो सके उतना शेयर करिए, ताकि अगर कोई ये गलती कर रहा हो या करने वाला हो तो वो इस कहानी को सुनकर पहले से ही सतर्क हो जाए। तो चलिए दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, और अगर नहीं किया है तो प्लीज़ कर लेना और comment करके बताना कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड नाइट।